नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में स्थानीय और नियोजन नीति लागू करने की मांग को लेकर 1 अप्रैल को संताल परगना बंद। खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति लागू करने समेत छह सूत्री मांगों को लेकर 1 अप्रैल 2023 को संताल परगना बंद रखने की घोषणा की गई है। बता दें, दवा दुकानों को छोड़कर सभी संस्थान, बाजार और अन्य दुकानें बंद रखने की अपील की गई। संताल परगना बंद का समर्थन भी मिलने लगा है। Ranchi में मूलवासी सदान मोर्चा ने इस बंद का समर्थन किया है। मार्च के अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद ने कहा है कि पहले नियोजन नीति बने, उसके बाद ही कोई नियुक्ति हो। इधर साहेबगंज में छात्र नेता मनोहर टुडू ने कहा है कि सरकार की नियोजन नीति 60-40 का सभी छात्र पुरजोर विरोध कर रहे हैं। बंदी को सफल बनाने को लेकर छात्रों के बीच विचार विमर्श हुआ है। इसमें खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति को लागू करने, 60 और 40 नियोजन नीति का विरोध, तृतीय और चतुर्थ वर्गीय नौकरी में नब्बे फीसदी Jharkhand वासियों के लिए सुरक्षित करने समेत छह सूत्री मांगे शामिल हैं। वहीं दूसरी ओर Ranchi में मूलवासी सदान मोर्चा की बैठक राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। ऐसे में स्थानीय और नियोजन नीति को लेकर आपकी राय क्या है, हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Jharkhand की राजधानी Ranchi में शुक्रवार शाम को तेज हवाओं के साथ हुई मूसलाधार वर्षा रिकॉर्ड की गई। शनिवार को भी दोपहर के बाद तेज हवाओं के साथ मौसम खराब होने की संभावना है। मौसम विभाग की चेतावनी के अनुसार 2 से 6 अप्रैल तक मौसम शुष्क रहेगा। Jharkhand के मध्य Jharkhand और उत्तर दक्षिणी Jharkhand के जिलों में कुछ जगहों पर वर्षा रिकॉर्ड की जा सकती है। शुक्रवार को सुबह से आसमान में नमी देखने को मिल रही थी। दोपहर के बाद मौसम में बदलाव देखने को मिला। वहीं शाम होते ही राजधानी में मूसलाधार वर्षा रिकॉर्ड की गई। इस दौरान कई जगहों पर तेज हवाओं के कारण पेड़ की डहलियां सड़क पर गिरी, जिसके कारण शहर में कई क्षेत्रों में घंटों बिजली गुल रही। देश के 100 सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों की सूची में हेमंत सोरेन चौंसठवें स्थान पर। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लगातार मजबूत और शक्तिशाली होते जा रहे हैं। वे देश के सबसे शक्तिशाली व्यक्तियों की सूची में चौंसठवें स्थान पर हैं। सूची में स्थान पाने वाले में वे Jharkhand के एकमात्र व्यक्ति हैं। मीडिया संस्थान द इंडियन एक्सप्रेस ने भारत के 100 सबसे ताकतवर लोगों की सूची की एक लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को भी शामिल किया गया है। उन्हें सूची में चौंसठवां स्थान मिला है। वे कांग्रेस परिवार से आने वाली प्रियंका गांधी वाड्रा से भी एक स्थान ऊपर हैं। बता दें, प्रियंका गांधी का इस सूची में पैंसठवां स्थान है। पूरे राज्यवासियों और जनजातीय समाज के लिए यह गौरव की बात है।
बता दें कि द इंडियन एक्सप्रेस ने वर्ष 2023 के 100 मोस्ट पावरफुल इंडियंस की सूची जारी की है। सूची में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबसे शक्तिशाली भारतीय बनकर पहले स्थान पर हैं। वहीं दूसरे नंबर पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। इस लिस्ट में विदेश मंत्री एस जयशंकर तीसरे स्थान, वहीं देश के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ चौथे नंबर पर हैं। वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पाँचवें स्थान पर। लिस्ट में पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी तेरहवें और बिहार के सीएम नीतीश कुमार चौदहवें और राहुल गांधी पंद्रहवें स्थान पर हैं। लोहरदगा में निःशुल्क प्रतियोगिता परीक्षाओं की होगी तैयारी। लोहरदगा जिला के विद्यार्थी भी अब लोहरदगा में ही रहकर IAS, IPS, DSP, BDO, CO, engineer, doctor बनेंगे। इसके लिए लोहरदगा डीसी डॉक्टर बाघमरे प्रसाद कृष्ण ने शहरी क्षेत्र के नदिया हिंदू स्कूल परिसर में स्थित विज्ञान भवन में निःशुल्क प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी की जा रही है। कोरोना से निपटने की तैयारियों को लेकर आज अस्पतालों में मॉक ड्रिल। केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु आदि कुछ राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए जहां केंद्र सरकार ने 10 तथा 11 अप्रैल को देश भर के अस्पतालों में एक साथ तैयारियों का जायजा लेने के लिए मॉक ड्रिल आयोजित करने के निर्देश दिए हैं, वहीं Jharkhand में शनिवार को भी यह अभ्यास किया जाएगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान Jharkhand के निदेशक भुवनेश प्रताप सिंह ने पहले ही इसे लेकर आवश्यक निर्देश सभी उपायुक्तों व सिविल सर्जनों को दे दिए हैं। अब शनिवार को होने वाले मॉक ड्रिल में मरीजों की जांच से लेकर उनके भर्ती करने तथा निर्धारित प्रोटोकॉल के अनुसार इलाज का अभ्यास किया जाएगा। Jharkhand बजट का अठासी प्रतिशत खर्च करने में सफल रही राज्य सरकार। राज्य सरकार ने चालू वित्तीय वर्ष के बजट का लगभग अठासी प्रतिशत खर्च करने में सफलता पाई है। यह राशि अठासी हजार सात सौ सोलह करोड़ रुपए है। इसमें और बढ़ोतरी होने की संभावना है। यह आंकड़ा शुक्रवार की शाम सात बजे तक का है। उल्लेखनीय है कि पिछले वर्ष राज्य सरकार ने सतासी प्रतिशत राशि खर्च करने में सफलता पाई थी। बेहतर वित्तीय प्रबंधन के कारण राजस्व वसूली वाले विभागों ने भी बेहतर प्रदर्शन किया है। वाणिज्य कर विभाग ने राजस्व वसूली में रिकॉर्ड बनाया है। इसके अलावा परिवहन, खान और उत्पाद एवं मद्य निषेध ने भी लक्ष्य को पार कर लिया है। बोकारो का लाल अंकित अब कर सकेगा मैट्रिक के आगे की पढ़ाई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के आदेश के बाद बोकारो के गोमिया स्थित बड़की पुन्नू निवासी अंकित कुमार को मैट्रिक के बाद की पढ़ाई के लिए मदद पहुंचाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उसके परिजनों को सरकार की विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं से भी आच्छादित किया जा रहा है। मुख्यमंत्री को बोकारो के उपायुक्त ने बताया है कि अंकित कुमार एवं उसके परिजनों से संपर्क कर लिया गया है। अंकित के उज्जवल भविष्य को लेकर जिला प्रशासन सजग है। सभी कल्याणकारी योजनाओं से अंकित के परिजनों को आच्छादित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को जानकारी मिली है कि बोकारो निवासी अंकित कुमार ने मैट्रिक परीक्षा 2022 में करीब छियानवे प्रतिशत अंक प्राप्त किए हैं।
वित्तीय वर्ष 2022-23 के समापन पर बोले सीएम Hemant, पिछले वर्ष से यह साल रहा बेहतर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने वित्तीय वर्ष 2022-23 को बेहतर बताया है। उन्होंने कहा है कि आगामी वित्तीय वर्ष और भी अच्छा होगा। प्रोजेक्ट भवन में वित्तीय वर्ष 2022-23 के आखिरी दिन मीडिया कर्मियों से बात करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि आज के दिन हर विभाग आय व्यय का लेखा जोखा करने में लगे हैं, मगर इतना जरूर कहूंगा कि पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में यह वित्तीय वर्ष बेहतर रहा है। वित्तीय प्रबंधन बेहतर होने की वजह से धन संग्रह भी अच्छा हुआ है और खर्च भी। आने वाले समय में सरकार की योजना और भी अच्छे ढंग से आपको जमीन पर उतरते हुए दिखाई पड़ेगी। मुख्यमंत्री ने युवाओं को कहा, जल्द ही दिखेगी नियुक्ति की नई परिपाटी। नियोजन नीति के खिलाफ छात्रों के आंदोलन पर बोलते हुए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि युवाओं को घबराने की आवश्यकता नहीं है, जल्द ही नियुक्ति की एक नई परिपाटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। विपक्ष की साजिश की वजह से यहाँ के छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जाता रहा है। हमने विपक्ष के इस षड्यंत्र को भी विफल करने का काम किया है। विपक्ष के षड्यंत्र के कारण कुछ परेशानियां जरूर आई है, मगर सरकार उसे आने वाले समय में दूर कर युवाओं को संतुष्ट करने का काम करेगी। Jharkhand सरकार ने लक्ष्य से 2500 करोड़ अधिक टैक्स से कमाया। केंद्र सरकार ने 1 जुलाई 2022 से राज्य सरकारों का जीएसटी कंपनसेशन का भुगतान बंद कर दिया है। उसके बावजूद Jharkhand सरकार ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक की राजस्व वसूली की है। यह राशि तय लक्ष्य 18,500 करोड़ से 2500 रुपये अधिक है। वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने शुक्रवार को यह बात कही है। वित्त मंत्री अपने आवास पर वित्तीय वर्ष 2022-23 में वाणिज्य कर विभाग की हुई राजस्व वसूली की उपलब्धियों पर बातचीत कर रहे थे। उन्होंने बताया है कि वाणिज्य कर विभाग ने निर्धारित लक्ष्य के विरुद्ध लगभग 114% की प्राप्ति है। इस दौरान वाणिज्य कर आयुक्त संतोष कुमार वत्सल भी उपस्थित थे। बता दें, वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने बताया है कि वित्तीय वर्ष 21-22 में वाणिज्य कर विभाग का वसूली लक्ष्य 16,500 करोड़ रुपए का था। तब राजस्व वसूली करीब उन्नीस हज़ार सात सौ पचास करोड़ रुपए हुई थी। गढ़वा में बड़े अस्पतालों जैसी मिलेगी सुविधा, मिथिलेश ठाकुर। गढ़वा जिले में अब और बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध होगी। इसके लिए Jharkhand सरकार ने 50 करोड़ की लागत से 100 बेड का नया अस्पताल बनाने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। सदर अस्पताल परिसर में इसका निर्माण किया जाएगा। इसके निर्माण से जहां एक ओर गढ़वा वासियों को सर्व सुविधा संपन्न अस्पताल में बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध होगी, वहीं दूसरी ओर इसकी स्वीकृति से गढ़वा में मेडिकल कॉलेज खोलने का राह आसान हो जाएगा। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि गढ़वा में पूर्व के सदर अस्पताल के अतिरिक्त 100 बेड का नया अस्पताल बनेगा, जिसमें सारी सुविधाएं उपलब्ध होगी।
Jharkhand में एक हजार करोड़ का अवैध खनन करने वाले आरोपियों के घर होगी कुर्की जब्ती। प्रवर्तन निदेशालय ने Jharkhand के साहिबगंज जिले में हुए एक हजार करोड़ रुपए के अवैध खनन केस में आरोपियों दाहू यादव और सुनील यादव के खिलाफ कुर्की जब्ती का आदेश जारी किया है। केवल इतना ही नहीं, दाहू यादव के बेटे राहुल और उसके पिता के खिलाफ भी गैर जमानती वारंट जारी किया गया। साहिबगंज में हुए एक हजार करोड़ रुपए के अवैध खनन केस में मुख्य आरोपी पंकज मिश्रा के सहयोगियों चंदन और सूरज पंडित के खिलाफ भी वारंट जारी किया गया है। गौरतलब है कि कई बार समन किए जाने के बाद भी दाहू यादव और सुनील यादव ईडी के समक्ष पेश नहीं हुए हैं। पलामू एसपी ने रामचरितमानस की चौपाई गाकर लोगों का मन मोहा। पलामू में धूमधाम के साथ रामनवमी पूजा संपन्न हुआ। इस दौरान कुछ सड़क हादसों के अलावा कहीं से कोई अप्रिय घटना की सूचना नहीं मिली है। पलामू के प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर में पुरस्कार वितरण समारोह के बाद सभी झांकियां अपने स्थान की ओर लौट गए। सभी मार्गों पर यातायात सामान्य स्थिति में हो गई है। हाल ही में पांकी में हुई दो पक्षों के तनाव के बाद रामनवमी को लेकर पांकी में प्रशासन द्वारा खास नजर रखी जा रही थी। खुद डीसी और एसपी पांकी जाकर स्थिति का जायजा लिया। वहीं पांकी में स्थिति सामान्य रही और आपसी मेलजोल के साथ पर्व मनाया गया। बता दें, मेदिनीनगर में जनरल द्वारा आयोजित पुरस्कार वितरण समारोह के मंच से एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने जब रामचरितमानस की चौपाई सुनाई तो सभी ने जोरदार तरीके से उनका स्वागत किया। Jharkhand में टीचर्स की ऑनलाइन होगी ट्रांसफर पोस्टिंग। Jharkhand के सरकारी प्राथमिक और मध्य विद्यालय के शिक्षकों की ट्रांसफर पोस्टिंग अब ऑनलाइन होगी। इसको लेकर सरकार के स्तर पर एक पोर्टल तैयार किया जा रहा है, जिसमें अंतर जिला स्थानांतरण से लेकर जिले में ही मनचाही पोस्टिंग के लिए शिक्षक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। उसके आवेदन पर विचार करने के बाद उनके जोनवार अंक के आधार पर उन्हें एक स्कूल से दूसरे स्कूल पोस्ट की जाएगी। इसमें अलग अलग कैटेगरी तैयार की गई है। महिलाओं के साथ ही असाध्य रोग से ग्रसित शिक्षकों को वरीयता दी जाएगी। बता दें, पोर्टल पर आवेदन करने से लेकर किस प्रकार शिक्षकों का स्थानांतरण होगा, इसे समझाने के लिए टीचर ट्रांसफर पोर्टल के माध्यम से स्थानांतरण के लिए लाइव ट्रेनिंग सेशन का आयोजन किया जा रहा है। यह ट्रेनिंग सेशन Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Ranchi के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के माध्यम से एक अप्रैल को शाम चार बजे से शाम पाँच बजे तक होगा। टाटा मोटर्स में तीन दिन तक नहीं होगा कामकाज, चार को खुलेगी कंपनी। टाटा मोटर्स जमशेदपुर प्लांट में तीन दिन तक कामकाज नहीं होगा। प्लांट में वाहनों का उत्पादन नहीं होगा। कंपनी चार दिन बाद चार अप्रैल मंगलवार को खुलेगी। इस संबंध में टाटा मोटर्स के प्लांट हेड रविंद्र कुलकर्णी के आदेश से शुक्रवार को सर्कुलर जारी किया गया। पाँच मार्च रविवार को काम करने के बदले कर्मचारियों को शनिवार एक अप्रैल को अवकाश दिया गया है। वहीं दो अप्रैल रविवार होने से कर्मचारियों का साप्ताहिक अवकाश रहेगा। वहीं तीन अप्रैल को प्रबंधन ने एक दिन का ब्लॉक क्लोजर लिया है। यह नए वित्तीय वर्ष का यह पहला ब्लॉक क्लोजर होगा।
पूर्व सीएम रघुवर दास ने कहा, भगवान बिरसा की धरती को इस्लामिक राज्य बनाने की दिशा में ले जा रही Hemant सरकार। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री सह भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने बातचीत करते हुए राज्य सरकार पर जमकर भड़ास निकाली। उन्होंने कहा है कि यह सरकार भगवान बिरसा मुंडा की धरती को इस्लामिक राज्य बनाने की दिशा में ले जा रही है। इस संबंध में पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य सरकार के इस तुगलकी फरमान से आम जनता बेहद नाराज है। आने वाले समय में सरकार को इसकी बड़ी कीमत चुकानी होगी। राज्य सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए निर्देश दिया था कि किसी भी रामनवमी अखाड़ा व जुलूस में डीजे बजाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसके अलावा भी ट्रेलर नहीं चलने दिए जाएंगे। इसका भारतीय जनता पार्टी के सभी विधायकों ने सदन में जमकर विरोध किया था। उस समय सरकार को कोई ठोस निर्णय ले लेना चाहिए था ताकि सवा तीन करोड़ जनता की भावना का आहत न हो। धनबाद में आज एक सम्मान नारी के नाम कार्यक्रम का आयोजन। धनबाद जिले के सेवा और समर्पण संस्था की ओर से 1 अप्रैल को एक सम्मान नारी के नाम कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। यहाँ सम्मान के साथ इंटरटेनमेंट भी होगा। सिर्फ यही नहीं, मॉडलिंग के क्षेत्र में करियर बनाने का सपना देख रही युवतियों और महिलाओं को निःशुल्क प्रशिक्षण भी मिलेगा। मिसेज इंडिया 2022 रूमा मुखर्जी शुक्रवार को शाम साढ़े चार बजे चूना गोदाम के पास ट्रायोटेल होटल में निःशुल्क मॉडलिंग का प्रशिक्षण देंगी। संस्था की सदस्य काजल झा ने बताया है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर 1 अप्रैल को कामकाजी महिलाओं का सम्मान किया जाएगा। जामताड़ा नारायणपुर के कस्तूरबा स्कूल में आग लगने से छात्राओं में मची अफरा तफरी। नारायणपुर कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय में शुक्रवार को अचानक आग लगने से अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। गनीमत रही कि इस घटना में विद्यालय की छात्राएं व शिक्षिकाएं सुरक्षित रही। शुक्रवार की दोपहर में विद्यालय में भोजन बनाने के क्रम में गैस सिलेंडर से गैस लीक होने के कारण रसोईया घर में आग लग गई। मौके पर विद्यालय प्रबंधन ने पहले सभी छात्राओं को विद्यालय से बाहर मैदान में निकाल दिया गया और फिर आग बुझाने का प्रयास किया। काफ़ी मकसद के बाद फायर शील्ड से आग बुझाने में सफलता मिली। हालांकि इस दौरान अग्निशमन दस्ता को भी सूचना दी गई थी, परंतु आग बुझाने के बाद अग्निशमन दस्ते को आने से रोका गया। Ranchi नगर निगम ने 2023-24 के लिए 2801 करोड़ का बजट किया पेश। नगर निगम ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए 2801 करोड़ का बजट पारित किया है। Ranchi नगर निगम बोर्ड की बैठक में सभी पार्षदों की मौजूदगी में बजट को पारित किया गया। मेयर आशा लकड़ा ने बताया कि वित्तीय वर्ष 2023-24 में Ranchi नगर निगम ने आम जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए बजट पास किया है। इस बजट के Ranchi के विकास को गति मिलेगी। मेयर आशा लकड़ा ने बताया कि वित्तीय वर्ष 23-24 में विभिन्न मदों से दो सौ चौरासी पॉइंट पाँच तीन करोड़ रुपए आय का लक्ष्य रखा गया है। कर संग्रह से एक सौ आठ पॉइंट दो तीन करोड़, निगम संपत्ति से किराया शुल्क एवं उपयोगिता कर से एक सौ छः पॉइंट पाँच छः करोड़, वहीं बिक्री एवं किराया से तीन पॉइंट जीरो छः करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा गया है।
ऐसा ऐप जो बचा सकता है Jharkhand के सैकड़ों लोगों की ज़िंदगी। Jharkhand एक ऐसा राज्य है जो पठार पर बसा है। इसके कुछ फायदे हैं तो कुछ नुकसान भी हैं। ऊंचाई पर होने और पठारों के गर्म होने से मौसम बदलने पर वज्रपात की संभावना बनी रहती है। इसी वजह से हर साल सैकड़ों लोग अपनी जान गंवा बैठते हैं। लेकिन इस आपदा को रोका जा सकता है। इसके लिए आपको अपने मोबाइल फ़ोन पर भारत सरकार के दामिनी और सचेत ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। इसके बाद लोकेशन को इनेबल करना होगा। बता दें, दामिनी ऐप में रियल टाइम टाइटनिंग की सूचना मिलती है। इसके लिए आपको लोकेशन इलेवन करना पड़ेगा। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज की ओर से लगाए गए टाइटनिंग सेंसर से मिली सूचना को ऐप डिटेक्ट कर लेता है। इसकी वजह से ऐप पर वज्रपात का अलर्ट समय से कुछ पहले मिल जाता है। चोरी या खोए हुए मोबाइल फ़ोन ढूंढने के लिए सरकार ने शुरू की नई वेबसाइट। आज के युग में जहां हमारा मोबाइल फ़ोन हमारी दिनचर्या बन गई है, उसके खो जाने या चोरी हो जाने पर मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि स्मार्टफोन में बैंक खाते सहित कई ज़रूरी डेटा सेव रहते हैं। इसके खो जाने से आर्थिक नुकसान के साथ साथ अनहोनी का खतरा भी रहता है। इसे देखते हुए भारत सरकार दूरसंचार विभाग ने सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर नामक एक नई वेबसाइट शुरुआत की है। इसका मुख्य उद्देश्य प्रत्येक मोबाइल नेटवर्क पर खोए या चोरी हुए मोबाइल फ़ोन को ब्लॉक करना, खोए या चोरी हुए मोबाइल फ़ोन को ट्रेस करना, नेटवर्क में मोबाइल डिवाइस को नकली आईएमईआई से बचाना है। यह सेवा भारत के सभी सैंतीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में जारी है। पूर्वी सिंहभूम के हल्दी पोखर में रामनवमी जुलूस के दौरान हंगामा। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत कोवाली थाना क्षेत्र के अति संवेदनशील हल्दी पोखर में रामनवमी जुलूस के दौरान झंडा को आगे बढ़ने से रोकने के दौरान झंडे के आगे का हिस्सा टूट जाने से जमकर हंगामा हुआ। इसके बाद पथराव किया गया। इस पथराव से हल्दी पोखर पूर्वी पंचायत के मुखिया, हल्दी पोखर पश्चिमी के पूर्व मुखिया और पोटका सीओ सहित आधा दर्जन लोग घायल हो गए। इस मामले के विरोध में शनिवार को हल्दी पोखर बंद का ऐलान किया गया है। लोहरदगा में उग्रवादियों के कारण प्रभावित हो रही विकास योजनाएं। लोहरदगा जिला के पहाड़ी इलाकों में उग्रवादियों की गतिविधियों के बढ़ने से विकास योजनाएं प्रभावित हो रही है। लोहरदगा, गुमला एवं लातेहार जिला के सीमावर्ती क्षेत्र में आतंक का पर्याय बना भाकपा माओवादी का दुर्दांत नक्सली पंद्रह लाख रुपए का इनामी रीजनल कमांडर रविंद्र गांझू अब भी पुलिस की पकड़ से बाहर है। सुरक्षा बलों की विशेष टीम ने बुलबुल जंगल 8 फरवरी से लगातार 10 दिन तक नक्सलियों के खिलाफ अभियान चलाया। इस अभियान में कई माओवादी पकड़े गए तथा एक नक्सली मारा भी गया। नक्सलियों के कई बंकर ध्वस्त किए गए, भारी मात्रा में हथियार और अन्य सामान भी बरामद हुए, लेकिन रविंद्र गांझू पुलिस की पकड़ से बाहर है।
आज से टोल टैक्स की नई दरें जारी। सड़क पर चलने के लिए शनिवार से अधिक टोल टैक्स देना पड़ेगा। Jharkhand में कुल चौदह टोल प्लाजा है। Ranchi के समीप चार टोल प्लाजा है, जबकि राष्ट्रीय राजमार्ग परिवहन मंत्रालय ने टोल टैक्स में वृद्धि करने के बाद बढ़ी हुई दर पर टोल लेने संबंधी संशोधन दर जारी कर दी है। एक अप्रैल से इसे लागू किया जाएगा। लातेहार क्रिकेट लीग अंडर 16 खिलाड़ियों का ट्रायल पाँच अप्रैल को होगा। लातेहार अंतर जिला क्रिकेट लीग अंडर 16 के लिए ओपन ट्रायल पाँच अप्रैल को होगा। ओपन ट्रायल जिला खेल स्टेडियम लातेहार में किया जाएगा, जिसमें भाग लेने के लिए खिलाड़ियों को अपने साथ जन्म प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, अपने माता या पिता का वोटर कार्ड, बैंक पासबुक व दो फोटो लेकर आना अनिवार्य है। इसकी जानकारी जिला क्रिकेट संघ के सचिव अमलेश कुमार सिंह ने दी है। उन्होंने बताया कि इस प्रतियोगिता में वही खिलाड़ी भाग ले सकते हैं जो सत्र 2022-23 में स्कूली लीग खेले हो, जिनका निबंधन लातेहार जिला क्रिकेट संघ में हो गया है। प्रतियोगिता में भाग लेने वाले खिलाड़ी 5 अप्रैल को दिन के 10 बजे जिला खेल स्टेडियम लातेहार में पहुंचकर ओपन ट्रायल दे सकते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.